सो गाइज आपको एक बात तो मेरी माननी पड़ेगी कि OnePlus काफ़ी ज़्यादा अप्रिसिएशन डिजर्व करता है। अब आप पूछिए क्यों भाई, ऐसा क्या कर दिया OnePlus ने?
क्यों? क्या हुई?
क्योंकि OnePlus जो अपने स्मार्टफोन्स की परफॉर्मेंस में कंसिस्टेंसी दिखा रहा है वो आजकल स्मार्टफोन मार्केट में देखना बहुत ज़्यादा रेयर है। अभी भी नहीं समझे आप? Wait let me explain. So OnePlus ने रिसेंटली एक स्मार्टफोन लॉन्च किया, OnePlus Nord CE 4 Lite 5G। एक तो नाम इनके इतने लंबे हो गए हैं कि याद करना भी काफ़ी मुश्किल हो जाता है। अब इन्होंने ये स्मार्टफोन लॉन्च किया और इसमें जो एसओसी इन्होंने यूज़ की है, क्या एसओसी यूज़ किया इन्होंने? स्नैपड्रैगन 695। अब ये सेम एसओसी है जो इन्होंने अपने इससे प्रीवियस वर्जन में यूज़ की थी नॉर्ड CE 3 Lite में, एंड ये सेम एसओसी है जो इन्होंने इससे पिछले बार भी यूज़ की थी नॉर्ड CE 2 Lite में। तो ये 3 साल से सेम एसओसी को रगड़े जा रहे हैं, रिपीट करते जा रहे हैं। तो इन्होंने हैट्रिक मार दिया, तो भाई अप्रिशिएशन तो डिजर्व करते ही हैं ये। तो हम सभी को OnePlus को अप्रिशिएट करना चाहिए यहाँ पे कि ये अपने नॉर्ड CE Lite series में इतनी कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस दे रहे हैं कि ये एसओसी चेंज करना ही भूल गए हैं 3 साल से। तो जिन लोगों को मेरा सरकाजम थोड़ा समझ नहीं है उनके लिए थोड़ा क्लियर कर देता हूँ कि OnePlus ने जो रिसेंटली अपना स्मार्टफोन लॉन्च किया है OnePlus Nord CE 4 Lite 5G, ये एक बहुत ही बेकार स्मार्टफोन है क्योंकि जो इसमें आपको एसओसी देखने को मिल रही है वो 3 साल पुरानी है, 3 साल से सेम एसओसी यहाँ पे रिपीट करते जा रहे हैं। सो चलो मान लेते हैं कि OnePlus की कोई मजबूरी रही होगी कि उन्हें 3 साल से सेम एसओसी यहाँ पे यूज़ करनी पड़ रही है, बट ये सेम एसओसी आपको स्नैपड्रैगन 695 आपको 12,000 के स्मार्टफोन में देखने को मिल रही है। मोटोरोला G34 5G, उसमें आपको सेम एसओसी 695 देखने को मिल रही है। सो आप 20,000 रुपये क्यों खर्चोगे सेम एसओसी के लिए? एंड you know what, इस स्मार्टफोन को ऑनलाइन बहुत ज़्यादा हेट मिल रहा है, चाहे आप कमेंट सेक्शन लो, चाहे आप ट्विटर लो, चाहे आप रेडिट लो, हर जगह लोग इसे हेट कर रहे हैं एंड सेम चीज़ बोल रहे हैं कि भाई 3 साल से कौन कंपनी यहाँ पे अपना एसओसी रिपीट करती है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ी रिसर्च करी एंड देखने को मिला ये एक पहली कंपनी नहीं है जिन्होंने ऐसा काम किया है। यहाँ पे वीवो ही पहले ऐसा कर चुकी है। Vivo V30 Pro, Vivo V28 Pro and Vivo sorry Vivo V28 Pro तो कभी आया नहीं, Vivo V29 Pro and Vivo V27 Pro, इन तीनों में आपको सेम एसओसी देखने को मिलती है, Dimensity 8200। And wait, list अभी यहाँ पे खत्म नहीं होती। Realme 6 Pro, Realme 7 Pro and Realme 8 Pro में भी आपको सेम एसओसी देखने को मिलती है, स्नैपड्रैगन 720G। अब G इसलिए क्योंकि हम एसओसी का नाम काफ़ी रिस्पेक्ट से लेते हैं, स्नैपड्रैगन 720G, इसलिए हमने G लगाया इसके नाम के आगे। सो Realme भी ये सेम चीज़ कर चुका है एंड वीवो भी ये सेम चीज़ कर चुका है एंड OnePlus भी अब ये सेम चीज़ कर रहा है। तो अब यहाँ पे मेन क्वेश्चन ये आता है कि कंपनी ऐसा करती ही क्यों है? क्या इन्हें मजा आ रहा है हमें बार बार सेम एसओसी देने में? ऐसा है कि सपोज आप एक कंपनी हो, अगर आप बल्क में एसओसी का ऑर्डर प्लेस करते हो तो आपको सस्ता पड़ता है। सपोज OnePlus ने पहले 3 साल पहले 695 का ऑर्डर दे दिया, बल्क में दिया और इनके पास ये स्टॉक ख़त्म ही नहीं हो रहा है। तो ये बार बार रिपीट करते जाएंगे अपने सबसे सस्ते वाले स्मार्टफोन में, जो कि इनका ये वाला स्मार्टफोन है। तो ये बार बार रिपीट करते जाएंगे, रिपीट करते जाएंगे तब तक जब तक इनके पास ये ख़त्म नहीं होता है। एंड oneplus को पता है कि हम ये सेम एसओसी भी दे दें वापस, फिर भी हमारा सबसे ज़्यादा सेलिंग डिवाइस यही रहेगा, क्योंकि लोगों को सस्ते में oneplus की ब्रांडिंग चाहिए, क्योंकि oneplus ने अपना जो ये नाम है कमाया है, अच्छे अच्छे स्मार्टफोन दिए उन्होंने पहले, तो इनकी जो ब्रांडिंग है वो अच्छी हो चुकी है। तो oneplus को पता है अगर हम कोई सस्ता स्मार्टफोन यहाँ पे लॉन्च कर देंगे जिसमें हम यहाँ पे कोई भी कमियाँ दे दें, लोग फिर भी उसे बाय करेंगे। आप देखना, मैं कितनी बुराई करता हूँ स्मार्टफोन की, आप ऑनलाइन कितनी बुराई देख लो इसकी, फिर भी लोग इसे बाय करेंगे, आपको लोगों के हाथ में दिखेगा, क्योंकि ऐसे यहाँ पे मार्केट काम करती है, ये oneplus को भी पता है। सो अब आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात बताऊं, oneplus ये सारी जो नेगेटिविटी है इसे बहुत आसानी से बच सकता था। अब एक्चुअली हुआ क्या, स्नैपड्रैगन ने रिसेंटली 2024 में एक नया एसओसी लॉन्च किया, स्नैपड्रैगन 6s जेन 3। अब ये हूबहू सेम एसओसी है जो आपको 695 देखने को मिलता है, बट 695 लॉन्च हुआ था 2021 में। तो यहाँ पे बहुत ही आसानी से लोगों को बेवकूफ़ बनाया जा सकता था, लोगों को लगता कि भाई नया एसओसी यहाँ पे यूज़ किया है, बट वो रीब्रांडिंग है 695 का, लोगों को पता नहीं लगता। एंड oneplus सेम तरह की परफॉर्मेंस अपने स्मार्टफोन में दे देता और नेगेटिविटी से बच सकता था। बट जैसे मैंने बताया कि oneplus के पास पुराना स्टॉक पड़ा है 695 का, इसलिए वो बार बार रिपीट कर रहे हैं। अब यहाँ पे एक चीज़ से मैं काफ़ी ज़्यादा शॉक्ड हूँ और मुझे थोड़ी हंसी भी आ रही है, क्या ओप्पो ने oneplus को ये नहीं बताया कि जब बेकार स्मार्टफोन हम लॉन्च करते हैं तो इन्फ्लुएंसर को पैसे खिलाने पड़ते हैं, तब जाकर वो हमारी कमी को छुपाते हैं। ओप्पो ने तो अच्छे खासे पैसे खिलाए थे सब इन्फ्लुएंसर को कि भाई मेरे बारे में बुराई मत कर देना कोई भी, जो भी अच्छी अच्छी चीज़ें हैं वही बतानी है। बट oneplus के केस में मैं देख रहा हूँ कि जो बड़े बड़े इन्फ्लुएंसर हैं जिन्होंने ओप्पो की थोड़ी सी भी बुराई नहीं की थी, वो यहाँ पे इसकी बुराई कर रहे हैं। वो एक्चुअली मेंशन कर रहे हैं इस चीज़ को कि भाई ये सेम एसओसी को रिपीट कर रहे हैं। कमाल है भाई, शायद से oneplus को थोड़ी भाई वो लेनी चाहिए, क्लासेस लेनी चाहिए अपने बड़े भाई से, ओप्पो से, ताकि वो भी सीख सके कि कैसे अपनी कमियों को छुपाते हैं इन्फ्लुएंसर्स के थ्रू। तो गाइस बहुत मजाक हो गया, अब थोड़ी सीरियस बात करते हैं कि क्या एक्चुअली में स्मार्टफोन इतना बेकार है जितना यहाँ पे लोग बोल रहे हैं या जितना मैंने आपको अभी तक बताया है। एक्चुअली ये स्मार्टफोन में अगर हम एसओसी को साइड में रख दें तो इसमें चीज़ें अच्छी भी हुई हैं अपने प्रीवियस वर्जन से। जैसे आपको अब इसमें एमोलेड स्क्रीन देखने को मिलती है, प्रीवियस वर्जन में आपको एलसीडी स्क्रीन देखने को मिल रही थी, तो ये अपग्रेड है इसमें। आपको इसमें बैटरी पहले आपको पाँच हज़ार एम एच देखने को मिल रही थी, अब आपको पचपन सौ एम एच देखने को मिल रही है। आपको चार्जिंग पहले 67 वॉट की देखने को मिल रही थी, अब आपको 80 वॉट की चार्जिंग देखने को मिल रही है। पहले आपको तीन कैमरे देखने को मिल रहे थे जिसमें से दो यूजलेस थे, अब बस आपको एक ही यूजलेस कैमरा देखने को मिल रहा है, एक आपको मेन कैमरा देखने को मिल रहा है जो कि सोनी का सेंसर है। ये भी काफ़ी अच्छी बात है कि इन्होंने एक यूजलेस कैमरा हटा दिया है एंड जो इसका मेन कैमरा है वो भी इन्होंने अपग्रेड कर दिया है एंड आपको इसमें ओ I S देखने को मिल रहा है, तो ये भी अच्छी चीज़ है। एंड इसमें आपको हेडफोन जैक भी देखने को मिल रहा है एंड जो आपको मेमोरी कार्ड सपोर्ट है, पहले एक टी बी का था, अब इन्होंने दो टी बी का कर दिया है। अब प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताना कि क्या आप अभी मेमोरी कार्ड यूज़ करते हो, क्योंकि मैंने तो बहुत टाइम से मेमोरी कार्ड यूज़ नहीं किया अपने स्मार्टफोन में।
क्योंकि मेरे पास अब आईफोन आ चुका है। मगर जब एंड्रॉयड भी था तभी भी मैं नहीं यूज़ करता था मेमोरी कार्ड। तो आप बताना कि क्या आप यूज़ करते हो मेमोरी कार्ड। एंड जो इसके डिस्प्ले की ब्राइटनेस है वो भी काफ़ी ठीक ठाक है इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से। जो वो पीक ब्राइटनेस है वो इक्कीस सौ एम एच की एम एच नहीं होता, ब्राइटनेस निट्स होता है, इक्कीस सौ निट्स की देखने को मिल रही है। एंड जो इसकी एच बी एम ब्राइटनेस है जो एक्चुअली मैटर करती है वो आपकी बारह सौ निट्स है। तो ब्राइटनेस भी आपको ठीक ठाक देखने को मिल रही है। एंड एमोलेड स्क्रीन की वजह से इसमें आपको अब इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिल रहा है जो कि अपग्रेड है। अब मैंने आपको इसकी अच्छी अच्छी बातें बता दी, बट इसमें कुछ कमियां भी हैं जो कि काफ़ी बड़ी हैं। सबसे पहले आपको इसमें जो वीडियो रिकॉर्डिंग है वो टेन एट्टी पी देखने को मिल रही है, मतलब आप फुल एच डी वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो इसमें, एंड वो भी थर्टी एफ पी एस में। एंड सेकंड चीज़, आपको इसमें ब्लूटूथ फाइव पॉइंट वन देखने को मिलता है। एंड जो इसकी एस ओ सी है वो ब्लूटूथ फाइव पॉइंट टू तक सपोर्ट करती है, तो मतलब कंपनी आपको दे सकती थी ब्लूटूथ फाइव पॉइंट टू, बट नहीं दिया। एंड एक और चीज़ है, आपको इसमें वाईफाई फाइव का सपोर्ट देखने को मिलता है, वाईफाई सिक्स का सपोर्ट नहीं है। क्यों? क्योंकि एस ओ सी सपोर्ट नहीं करती है वाईफाई सिक्स, इसलिए आपको पुराना वर्जन देखने को मिलता है। अब जो लेटेस्ट यहाँ पे राउटर्स आ रहे हैं कंपनीज के, वो यहाँ पे वाईफाई सिक्स वाले हैं, तो अब आप वाईफाई सिक्स का पूरी स्पीड का मज़ा नहीं ले पाओगे स्मार्टफोन के साथ, तो ये भी इसमें एक कमी लगी मुझे। अब एक लास्ट डाउन साइड की बात करते हैं जो आपको स्मार्टफोन में देखने को मिलता है, जो पहले आपको oneplus में देखने को नहीं मिलता था, वो क्या है? ब्लोटवेयर। अब आपको oneplus के ऑक्सीजन ओ एस में भी ब्लोटवेयर देखने को मिल रहा है। That's a sad thing. अब oneplus ओप्पो बनता जा रहा है, बस एक ऑफिशियल मर्जर होना बाकी है, बाकी सब कुछ ओप्पो का इन्होंने कॉपी कर लिया है। पहले oneplus की एक यूनिकनेस हुआ करती थी कि oneplus के भाई फ़ोन परफॉर्मेंस के लिए फेमस हैं, एकदम ऑक्सीजन ओएस के लिए फेमस हैं, एकदम अच्छी परफॉर्मेंस देंगे, कोई ब्लोटवेयर नहीं होगा। बट अब जब आपने सब कुछ ओप्पो का ही कॉपी करना है तो भाई मर्ज कर लो, एक ही कंपनी बना लो, क्यों फालतू में दो दो यहाँ पे फ़ोन लॉन्च करते हो। तो मेरे हिसाब से ऐसा है। बाकी आपके कोई ओपिनियन इसके बारे में आप बता सकते हो। एंड रिसेंटली oneplus के बड़े भाई ओप्पो ने भी एक बहुत ही बेकार स्मार्टफोन लॉन्च किया एंड यूट्यूबर्स को बोला कि उसे अच्छा बोलो। सब कुछ डिस्कस किया मैंने इस वीडियो में, आप जाकर देख सकते हो कैसा आपको बेकार स्मार्टफोन यहाँ पे आपके फेवरेट यूट्यूबर बेचते हैं। अब मिलते हैं इस वाली वीडियो में। जय हिंद।